गाइस इस बार का चैप्टर बहुत ही छोटा आया है, सिर्फ छह पेजेस, क्योंकि manga का गेगे गुतामी की कंडीशन ठीक नहीं है। और यही नहीं, इसी के चलते हुए हमें अगले 21 दिनों तक कोई नया चैप्टर देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि ये manga तीन हफ्तों के ब्रेक पर जा रही है। तो चलो चैप्टर को शुरू करते हैं। चैप्टर शुरू होता है डोमेन एक्सपेंशन के क्लास से। सुकुना और यूता दोनों एक साथ डोमेन एक्सपेंड करते हैं। एज we know Sukuna का डोमेन बेरियल लेस है और इसीलिए उसके पास एडवांटेज है। गोजो और सुकुना के फर्स्ट डोमेन बैटल में बेरियल लेस डोमेन होने के कारण सुकुना ने गोजो के डोमेन को बाहर से ब्रेक कर दिया था। पर नेक्स्ट टाइम गोजो ने अपने डोमेन की कंडीशन को चेंज किया और अपने डोमेन को बहुत छोटा कर लिया, जिसके बाद उसका डोमेन मैलवोलेंट श्राइन को तीन मिनट तक होल्ड कर सका। यूता भी गोजो को कॉपी करता हुआ डोमेन को छोटा करता है, जिसके कारण उसका डोमेन मैलवोलेंट श्राइन को तीन मिनट तक होल्ड कर सका। बट वेट, यूता ने अनलिमिटेड वॉइड की कंडीशन को इतनी इजीली चेंज कैसे कर दिया? इसका हिंट हमें मिलता है चैप्टर 250 में, जहाँ पर सुकुना को खुद समझ नहीं आता कि यूता अपने बैरियर को इतने अच्छे से कैसे यूज कर सकता है। इवन यूता खुद ही मेंशन करता है कि उसने इसके लिए चीटिंग की है, और इस चीटिंग का हमें पता चलता है चैप्टर 258 में, जहां ये रिवील हुआ था कि सोल स्वैप टेक्निक यूयू की टेक्निक है, जिसके कारण सोर्सरर एक महीने में दो बार सोल को स्वैप कर सकता है। यूता ने फर्स्ट टाइम यूजी के साथ सोल को स्वैप किया ताकि वो यूजी को रिवर्स कर्स टेक्निक सिखा सके, और वहीं सेकंड टाइम उसने गोजो के साथ सोल को स्वैप किया ताकि वो बैरियर को एफिशिएंटली यूज करना सीख सके। और जिन्होंने भी jjk की लास्ट वीडियो को देखा होगा उन्हें पता ही होगा कि ये प्रेडिक्शन किया गया था कि यूता ने गोजो के साथ स्विच ट्रेनिंग की है, और इसी कारण यूता अनलिमिटेड वॉइड की बैरियर कंडीशन इजीली चेंज कर सका। तीन मिनट में यूता का प्लान सुकुना को इतना डैमेज करना है कि वो मैलवोलेंट श्राइन को मेंटेन ही ना कर पाए। बट वेट, अब तुम्हें लग रहा होगा कि सुकुना अपना डोमेन 99 सेकंड तक ही मेंटेन कर सकता है, पर ये सुकुना है, ये एक के बाद एक बाइंडिंग वो का यूज करता जा रहा है, और इस बार इसने एक और बाइंडिंग वो का यूज करके अपनी टाइम लिमिट को हटा दिया है। टाइम लिमिट को इंक्रीज करने के लिए उसने अपने डोमेन की रेंज को सिर्फ अनलिमिटेड वॉइड जितना छोटा कर दिया है, और उसका प्लान है कि वो तीन मिनट से पहले ही अनलिमिटेड वॉइड को डिस्ट्रॉय कर देगा और फिर से बाइंडिंग वो के कारण रेंज को एक्सपेंड करते हुए सबको मार देगा। इसके बाद दोनों फाइट करता है। यूता ब्लू का यूज करता, उससे पहले सुकुना यूता को पंच मारता है, जिसके लिए यूता बिल्कुल भी रेडी नहीं था। उसे लगा था कि इन्फिनिटी के कारण सुकुना उसे टच भी नहीं कर सकेगा, बट पंच खाने के बाद उसे समझ आता है कि सुकुना मैलवोलेंट श्राइन में भी डोमेन एम्पलीफिकेशन का यूज कर सकता है। पर अब ये सवाल उठता है कि क्यों यूता को इसके बारे में पता नहीं है। केंजाकू की कर्स टेक्निक यूज करने के कारण उसके पास गोजो की मेमोरी भी होनी चाहिए थी, क्योंकि केंजाकू की कर्स टेक्निक सिर्फ बॉडी को ही नहीं बल्कि मेमोरी को भी टेक ओवर कर लेती है। इसी कारण केंजाकू गैटो की बॉडी ही नहीं बल्कि उसकी मेमोरी का भी यूज कर रहा था। ये सीन सिर्फ ये दिखाता है कि यूता को गोजो और सुकुना की बैटल का कुछ पता नहीं है, क्योंकि गोजो जानता था कि सुकुना डोमेन के अंदर डोमेन एम्पलीफिकेशन का यूज कर सकता है। अगर यूता के पास गोजो की मेमोरी होती तो यूता को भी ये पता होता। और तभी आउट ऑफ नोवेयर हमें दिखाया जाता है ये पैनल, जिसमें रीका ने यूता की बॉडी को पकड़ा हुआ है। इस टाइम यूता की बॉडी को डेड हो जाना चाहिए था, पर समहाउ रीका फुल्ली मैनिफेस्ट हो गई है। रीका का मैनिफेस्ट होना बताता है कि ये बॉडी भी जिंदा है। हो सकता है कि रीका के कारण ये बॉडी अब भी कॉन्शियस हो, क्योंकि लास्ट चैप्टर में ये बताया गया है कि रीका ने यूता को मरने की हालत में जिंदा रखा था।
और या फिर ये सिर्फ एक डेड बॉडी है और रीका इसलिए फुल्ली मैनिफेस्ट हो सकी क्योंकि यूता अब भी गोजो की बॉडी में जिंदा है। This is it for today guys, this is Manga Sama, peace.